नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे कंप्यूटर से संबंधित 500 एमसीक्यू सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 7 के बारे में। 6 पहले ही अपलोड हो चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट से भी देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करके दोस्तों को शेयर कर दीजिए और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपन ने 120 तक के क्वेश्चन देख लिए थे, आज बात करेंगे आगे के क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन नंबर 121 है, सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। फटाफट बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनआई। क्या था पहले कंप्यूटर का? एनआई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जब एक से अधिक कंप्यूटर को जोड़कर डाटा या इंफॉर्मेशन शेयर किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? नेटवर्किंग, डेटाबेस, इंटरनेट या प्रोसेस। तो क्या कहा जाता है जब एक से अधिक कंप्यूटर को जोड़कर डाटा या इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? चलो बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताना है। तो दोस्तों उसे कहा जाता है नेटवर्किंग। क्या कहा जाता है? नेटवर्किंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? 1977, 2000, 1995 या 1960 में। तो कब आई थी कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, फटाफट आंसर दो। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1960 में। कब आई थी? 1960 में। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? आधुनिक खोज, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? 1949, 1901, 1946 या 1947। तो कब हुई थी आधुनिक कंप्यूटर की खोज? राइट आंसर क्या होगा फटाफट बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1946 में। कब हुई थी? 1946 में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कौन सा पॉइंट ड्रॉ डिवाइस है? इनमें से पॉइंट ड्रॉ कौन सा डिवाइस है? माउस, स्कैनर, कीबोर्ड, प्रिंटर। तो कौन सा इनमें से, इन ऑप्शनों में से कौन सा पॉइंट ड्रॉ डिवाइस है? चलो बताओ।
राइट आंसर हो जाएगा माउस। माउस क्या है? एक पॉइंट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 है, कंप्यूटर में भेजे गए डाटा को क्या कहते हैं? जो कंप्यूटर में भेजा जाता है डाटा उसे क्या कहा जाता है? एल्गोरिथम, इनपुट, आउटपुट या कैलकुलेशन। तो कंप्यूटर में भेजे गए डाटा को क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा इनपुट। क्या कहा जाता है? इनपुट। ऑप्शन होगा बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बार कोडिंग में कितने अक्षर होते हैं? 10, 19, 21 या 22। तो बार कोडिंग में कितने अक्षर होते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ये 10। कितने अक्षर होते हैं? 10 अक्षर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, इनमें से मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? Unix, M S DOS, P C point, P C DOS या उपरोक्त सभी। तो इनमें से मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताना है सभी को, फटाफट आंसर बताओ क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? यूनिक्स। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग कौन से हैं? Control unit, arithmetic logic unit, ये वो भी दोनों या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग कौन से हैं इनमें से, इन ऑप्शनों में से माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग कौन से, मुख्य पार्ट कौन से हैं? चलिए बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी यू व ए एल यू, दोनों ही क्या है? कम माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग है। क्या है? माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गूगल एक है, गूगल इनमें से क्या है? Web browser, search engine, web server या नन ऑफ दज। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? गूगल क्या है? राइट आंसर हो जाएगा सर्च इंजन। गूगल क्या है? Search engine. करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से आउटपुट डिवाइस नहीं है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? ऑप्शन दे रखा है प्लॉटर, प्रोजेक्टर, साउंड कार्ड या नन ऑफ दज। तो राइट आंसर क्या होगा फटाफट बताओ।
राइट आंसर होगा नन ऑफ दज, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है। मदरबोर्ड होता है उसमें क्या होता है, क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू के दूसरे पुर्जों को से जोड़ता है। ये LU, system bus, input unit या प्राइमरी मेमोरी। चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है, क्या होता है, किसके माध्यम से जोड़ा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा सिस्टम बस के द्वारा जोड़ा जाता है। क्या होता है? सिस्टम बस के द्वारा जोड़ा जाता है मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कंप्यूटर के सीपीयू का फंक्शन है, इनमें से सीपीयू के फंक्शन कौन सा है? कंप्यूटर के सीपीयू, सीपीयू होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, तो इसका फंक्शन कौन सा है? इनवॉइस बनाता है, डेटा डिलीट करता है, गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, या नन ऑफ दज। तो कौन सा करेक्ट होगा? सीपीयू का फंक्शन क्या है, जल्दी बताइए। राइट आंसर हो जाएगा गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है। क्या करता है? गणना और प्रोसेसिंग करता है सीपीयू। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, वह विशेष रूप से किस के प्रयोग में लाया जाता है? Super computer, laptop computer, desktop computer या वेब सर्वर्स। तो किसमें प्रयोग लाया जाता है, कौन से कंप्यूटर में लाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वेब सर्वर्स में लाया जाता है। किसमें काम लिया जाता है? वेब सर्वर में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गेम खेलना किससे आसान हो जाता है, किसके माध्यम से आसान हो जाता है गेम खेलना? माउस से, कीबोर्ड से, जॉयस्टिक से या मॉनिटर से? तो किससे आसान हो जाता है गेम खेलना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉयस्टिक द्वारा। गेम किसके द्वारा खेला जा सकता है? जॉयस्टिक के माध्यम से गेम को खेलना बहुत आसान हो जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट्स पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट्स अस्थायी रूप से स्टोर होता है, तो किसमें होता है? रोम में, रैम में, सीडी रोम में या सीपीयू में? तो किसमें स्टोर होता है? चलिए बताइए, अस्थायी रूप से किसमें स्टोर होता है कोई भी डॉक्यूमेंट्स?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अस्थायी रूप से रैम में स्टोर होता है। किसमें होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी में। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Random access memory. Correct answer होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एसेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं? बस, पोर्ट, यस, रिंग। तो क्या कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी बताओ। एसेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पोर्ट के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? पोर्ट के नाम से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? कंप्यूटर में जो भाषा है जावा उसके आविष्कारक कौन है? IBM, MS, सन माइक्रोसॉफ्ट या इन्फोसिस्टम। तो कौन है जावा भाषा के आविष्कारक कौन है? करेक्ट आंसर होगा सन माइक्रोसॉफ्ट। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है रैम किस तरह की मेमोरी है? भीतरी, बाहरी, सहायक या मुख्य। तो किस प्रकार की मेमोरी है रैम? करेक्ट आंसर होगा मुख्य मेमोरी। कौन सी मेमोरी है? मुख्य। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है असेंबली लैंग्वेज क्या है? असेंबली लैंग्वेज क्या है? कंप्यूटर असेंबल करने के लिए language, machine language, low level programming language, high level programming language. तो क्या है इनमें से असेंबली लैंग्वेज? चलिए बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। क्या है? Low level programming language. Correct answer होगा ऑप्शन सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर देना और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you.